Ielts Reading में स्टूडेंट्स की परेशानी बहुत है, लेकिन मेरे वीडियोस आपकी उस परेशानी को दूर ही नहीं करते। लेकिन every time you watch my videos you get the confidence to better perform in the IELTS reading module. उसी को ध्यान में रखते हुए जो मैं आपके साथ Burlington का लेटेस्ट बुक कवर कर रहा हूँ, तो एक पैसेज जो आज हम करने जा रहे हैं that's the ring tailed lemur. अगर आपने कभी नहीं देखा है इसे तो यहाँ पे देखिए, आपके लिए हाजिर है। बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही फ़नी ये क्रिएचर होता है। हमारे यहाँ पे फ्रीक्वेंटली नज़र नहीं आता है, कहीं भी कभार किसी ज़ू में जाएं तो आपको नज़र आ जाए तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। वैसे मैंने काफ़ी ज़ू देख रखे हैं, लेकिन इसे मैंने कभी नहीं देखा पर्सनली। तो क्वेश्चन टाइप क्या है, क्योंकि पहली बात होती है कि हमने हेडिंग रीड कर लिया, हेडिंग से हमें ये आइडिया हो गया कि हमें किस डोमेन के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ से क्लियर है कि एनिमल किंगडम के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, सो एनिमल्स के अलावा कुछ और नज़र नहीं आना चाहिए, और एनिमल भी तो लेमर। और इसके ऊपर बहुत सारे इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट्रीज हैं डिस्कवरी चैनल्स वगैरह पर। ये काफ़ी ग्रुप्स में रहने वाला एक एनिमल है। अगर आप देखेंगे आपको बहुत मज़ा आएगा, आप यूट्यूब पर भी देख सकते हो। और क्वेश्चन टाइप पहले हमें एक से लेकर छः तक क्वेश्चन जो दिए गए हैं, काफ़ी सारे मेरे स्टूडेंट्स यहाँ पर गुजराती भी हैं, तो गुजराती में शायद छः बोलते हैं, राइट। तो ये छः के छः हमें रीड कर लेने हैं पहले, इससे पहले कि आप ढूंढने जाएं, क्योंकि यही है राइट तरीका इनको ढूंढने का। जैसे जैसे क्वेश्चन टाइप बढ़ते जाएंगे हम इनको देखते जाएंगे। और कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, बाकी सारी क्वेश्चंस को भी देख लेते हैं, कई पहले पूरे पैसेज की रीडिंग कर लेते हैं। अलग-अलग स्ट्रेटजीज़ हैं भाई, जो आपके लिए वर्क करे आप उसे इम्प्लीमेंट कीजिए, लेकिन मैं जनरली स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए वो बता रहा हूँ। यहाँ पर आइडली जब हम एनिमल्स की बात करते हैं तो हमें ये पता है कि एनिमल्स के बारे में बताएंगे, एनिमल के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बताएंगे, उसकी अपीयरेंस देखने में कैसा है उसके बारे में बताएंगे, रहा रहता कहाँ है, हैबिटेट कहाँ पे है इसका, कहाँ पाया जाता है इसके बारे में बताएंगे। और फिर 99% ऑफ द टाइम इनका प्रॉब्लम है, इनका एक्सटिंक्शन, ख़त्म हो रहे हैं, रीजंस बताते हैं क्यों एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, और ख़त्म होती है कि फ्यूचर ओरिएंटेड एक स्टेटमेंट आता है कि फ्यूचर में हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि इन्हें क्या बचाया जा सकेगा या नहीं। उम्मीद करता हूँ ऐसे ही कुछ ये भी पैसा चलेगा, नहीं चलेगा तो कोई बात नहीं है, हम पढ़ते जाएंगे। एक बार अब पहले एक से छः तक सारी स्टेटमेंट्स रीड करता हूँ आपके साथ। A change in conservation classification, देखा कंजर्वेशन की बात आ गई, मतलब इन्हें हमें संभालना है, इतना ज़्यादा नहीं है कि ये ख़त्म भी हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सो कंजर्वेशन जहाँ पर भी हमें इन्हें प्रोटेक्ट करने की बात आएगी उसका हम ध्यान रखेंगे, और साथ में क्लासिफिकेशन है, कैटेगराइजेशन है। A reference to the role of smell in lemur behaviour, बहुत स्ट्रॉन्ग कीवर्ड है, मतलब उसके कैरेक्टरिस्टिक कई हो सकते हैं, उसके कान, उसकी लेग्स, उसकी टेल, जो मर्जी हो, लेकिन यहाँ पर उसका फोकस है स्मेल।
Third one is a reason why lemurs are popular, मतलब ये पॉपुलर क्यों हैं। एन एक्सप्लेनेशन ऑफ नॉइजेज, वहाँ पर था स्मेल और यहाँ पर ये कैसी नॉइजेज क्रिएट करता है। और description of lemurs chosen living space, तो मैंने हैबिटेट की बात की थी, तो यहाँ पर इसकी हैबिटेट की बात, इसे कहाँ पे रहना पसंद है। A summary of how ringtail lemur society function, मतलब एक पैराग्राफ जिसमें आपको डिटेल मिलेगा कि इनकी सोसाइटी काम कैसे करती है, मतलब ये ग्रुप में जो रहते हैं तो ग्रुप्स में किसका क्या रोल है और क्या-क्या ये करते हैं। अगर आप कहें तो अभी स्टार्ट कर दें। अब ये देखिएगा, इनको करना आपके लिए क्यों इजी हो गया, क्योंकि अब जैसे ही हम फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ेंगे जहाँ पर हमें कुछ ना कुछ क्लिक मिलेगा तो हम उसे आंसर लगा देंगे, और जब हम पढ़ लेंगे और हमें कुछ भी आइडियली लगेगा नहीं ऐसा हमने कुछ पढ़ा था तो हम उसे स्किप कर देंगे। एक हेडिंग पढ़ लेना बहुत ज़रूरी रहता है, और उसमें एक चीज़ ये मेंशन है, you may use any letter more than once, और उसके आगे लिखा है एन बी। ये एन बी क्या होता है, क्या आपको पता है? तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर लिखा है you can use any letter more than once, मतलब एक पैराग्राफ में से आपको दो आंसर मिलने वाले हैं। इसका मतलब हम ये गलती नहीं कर सकते कि किसी पैराग्राफ को थोड़ा सा पढ़ के छोड़ दें, पूरा पढ़ना पड़ेगा तभी हमें ये क्लियर होगा कि इस पैराग्राफ में से दो स्टेटमेंट या किस पैराग्राफ में दो स्टेटमेंट हैं। Let's start. One of the most loved animal found in zoo is the ring-tailed lemur, noted for its long beak and यहाँ से एक लाइन के थोड़ा सा हल्का से एक आ रहा है identification, would say most loved मतलब पसंद किए जाने वाला, और उधर हमने शायद कुछ पॉपुलर पढ़ा था, लेकिन थोड़ा और पढ़ते हैं। The popularity of this animal soared after it was featured on, as a main character in a series of animated film that have appeared in cinemas globally. 2005 से एक बहुत फेमस मूवी चल रही है, एनिमेटेड मूवी। अब आप ये बताइए कि उस मूवी का नाम क्या है, उसकी सीरीज़ आ रखी है, उसकी वजह से इसकी पॉपुलैरिटी वर्ल्ड वाइड हो गई। नोइंग साइंटिफिकली एज लेमर काटा, मतलब हर चीज़ का, जैसे मैंगो का भी अजीब सा नाम होता है साइंटिफिक नेम, ऐसे हर एक एनिमल का, और यहाँ पर इसका जो है लेमर काटा इसका साइंटिफिक नेम है। With a letter with a latter half, latter half मतलब लेमर काटा, काटा क्या है, लेटर हाफ सेकेंड हाफ जो है, name referring to its supposed resemblance to the domestic cat, क्योंकि देखने में ये हमारे घर में रखी हुई डोमेस्टिकेटेड मतलब डोमेस्टिक जो घर में हम रखते हैं डोमेस्टिक कैट से मैच करता है। The species hail from the island of Madagascar in the Indian Ocean. In the local language of Malagasy, the ring-tailed lemur is known as Maki or Hira.
Although thriving in captivity, the lemur and population numbers are experiencing a downward trend, as in the case of other species endemic to this island. यहाँ पर उसने <coughs> डाउनफॉल की बात की है, कम होने की बात की है, लेकिन वहाँ पर उसने एक पॉइंट था, वहाँ पर कंजर्वेशन की बात हुई थी और उसके साथ में क्लासिफिकेशन की भी बात हुई थी। कहने का मतलब है इतने पैराग्राफ में सिर्फ एक पॉपुलैरिटी के अलावा मुझे और कुछ ज़्यादा नहीं मिला। तो एट प्रेजेंट मैं क्वेश्चन नंबर थ्री को आंसर दे रहा हूँ A. Moving on to paragraph B. इससे हमारा एक बहुत बड़ा फ़ायदा होगा कि जब हम करेंगे रिमेनिंग क्वेश्चंस, हो सकता है बहुत सारे क्वेश्चन हमें पढ़ने ही ना पड़े, हम सॉरी आंसर्स ढूंढने ना पड़े, क्योंकि क्वेश्चन तो पढ़ना पड़ेगा, आंसर इसलिए नहीं ढूंढना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी हमने पढ़ते हुए सारा कुछ अच्छे से समझा है, या ज़्यादा से ज़्यादा भी हम फटाफट से रेफरेंस लेने के लिए आएंगे और एक सेकंड में अपना आंसर लगा लेंगे। The ring-tailed lemur most distinctive feature is tail. इसकी टेल बहुत डिफरेंट है, which can grow up to 60 centimeter long and can have as many as 13 alternative colored ring. 13 से ज़्यादा इसके अलग-अलग कलर्स के रिंग होते हैं। फर होता है। Face, hand, feet are predominantly white. ये तीनों चीज़ें वाइट होती हैं, but the face is characterized by dark triangular patches surrounding the eyes and nose के आसपास ब्लैक कलर के पैचेस होते हैं फेस के ऊपर, इसीलिए वो प्रोमिनेंट हो जाते हैं, दूर से नजर आते हैं। The body of the lemur is usually grey or dark brown in color with white underside. जैसे हमारे कई डॉग होते हैं, ऊपर से काले होते हैं, नीचे से सफ़ेद होते हैं। Completing the recognizable look, whereas the exposed skin can be easily seen on the feet. कहीं पर कुछ भी नहीं है, मतलब फर बिल्कुल नहीं है, स्किन एक्सपोज्ड हो रखी है, नंगी हो रखी है, वो पैरों पे है। Hands and face is dark, almost black in color है। The ringtail lemur is fairly small in comparison to many mammals weighing in a size. Compare the ringtail is mostly spotted during daytime. नज़र किस टाइम पर आता है, कहाँ पर नहीं, किस टाइम पर। तो थ्रू आउट इस पैराग्राफ में उसने ये दिखता कैसे है, सिर्फ और सिर्फ इसी पर ही कॉन्फाइंड है। But do you remember any of the statement that we read? आप तो देख भी सकते हो, लेकिन मैं नहीं पीछे जाने वाला, क्योंकि यही स्किल मेरे को आपको सिखाना है। बार बार पीछे नहीं जाना, एक बार पढ़ के आइए और इसी को अच्छे तरह से अपने दिमाग में रखिए, इससे आपका बहुत टाइम सेव होगा। पैराग्राफ सी की तरफ चलते हैं। Due to the isolated geographical location of Madagascar, मेरे को थोड़ा सा आइडिया यहीं पर हो गया है। The island is home to a rich diversity of unique animal and plant species, and the ring-tailed lemur has made the island as well as few neighboring island its home. That's it. मतलब ये कहाँ पे रहता है, इसका हैबिटेट क्या है, और उसने कुछ जगह के बारे में बताया जिसे अपना इसने घर बना लिया है। थोड़ी सी लाइन रहती है, मुझे नहीं लगता रिपीट होने वाला, बट फिर भी पढ़ लेते हैं। The lemur appear to have settled in the corner and tend to prefer forested area में रहता है, but has been known to explore wider open spaces को भी explore करता है।
Animal strongly prefer gallery forest में रहता है, which are those that form along river banks के आसपास होते हैं, but rain forest and tropical forest also provide habitat. ये सारी चीज़ें भी इसे हैबिटेट प्रोवाइड करती हैं। तो इजंट इट, जिस पॉइंट पर आपने हैबिटेट के बारे में पढ़ा था और यहाँ पर आया है और description of lemurs chosen living space, मतलब इसे रहने कहाँ पसंद है, तो of course fifth is the correct answer, that would be C. अब रीड करते हैं हम पैराग्राफ डी को। Communication between ringtail lemur has provided a rich topic for study, मतलब ये आपस में कम्युनिकेट कैसे करते हैं, ये काफ़ी रिसर्च के लिए टॉपिक है। As it is one of the most vocal primate, primate ज़्यादातर मंकीज़ की जो uh, पूरी कैटेगरी है इसे प्रिमेट्स यूज़ करते हैं। वोकल मतलब काफ़ी आवाज़ें निकालता है ये। साइंटिस्ट हैव क्लासिफाइड, क्लासिफिकेशन का वर्ड आया है लेकिन हमें था कंजर्वेशन से लेना देना कुछ, याद रखिएगा। A variety of calls use for different purposes, अब इसके बोलने की बात आ गई और वहाँ पर हमने नॉइजेज वाला पढ़ा था और डिटेल में जाते हैं। For example, a barking sound alert the group to danger, whereas a howl, जैसे वो भेड़िए निकालते हैं, हो मेरे से अच्छे निकाल सकते हैं, which can be heard kilometers away, दूर तक सुन सकते हैं। Represent the marking of territory, मतलब हर एक जानवर अपनी एक टेरिटरी डिफाइन करता है, चाहे वो शेर है, चाहे कोई भी है, चाहे वो पेशाब करके करे, चाहे कैसे भी, मतलब कोई और जानवर उस फ्रेगरेंस से आइडिया लगा लेता है कि यहाँ पर कोई और रहता है, और वो उसमें स्मेल में इतनी सारी इंफॉर्मेशन होती है कि वो एज क्या होगा, उस एनिमल का साइज़ क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो represent in addition to auditory communication के अलावा ringtail lemur communicate with facial expression, मुंह बना बना कर भी वो बातें करते हैं जैसे हम लोग करते हैं। And again scientist have been able to identify different function, उन्होंने काफ़ी सारे इनके फंक्शंस को आइडेंटिफाई कर लिया है। These include different ways of barking the teeth और the movement of eyebrow to indicate friendliness, aggression, गुस्सा आ रहा है कि क्या आ रहा है। Lemur also communicate through scent marking, अब वो सेंट के साथ भी मार्किंग करते हैं जैसे अभी मैंने बताया। And the ringtail lemur is no different. Scent is separate either to show dominance over a territory or in aggression during a fight. के फाइट के टाइम भी वो अपना सेंट रिलीज करते हैं। तो पैराग्राफ हमें जो स्मेल के पॉइंट ऑफ व्यू से चाहिए और नॉइज के व्यू ऑफ चाहिए तो वो देख लेते हैं। Second option, reference to the role of smell in a lemur behaviour, aggression वगैरह के साथ उसने जोड़ दिया था, बिहेवियर के साथ डी आ गया। एक नॉइज के साथ एन एक्सप्लेनेशन ऑफ नॉइज में noises made by lemur, क्योंकि उसने बताया बार्किंग एंड हॉलिंग साउंड ये प्रोड्यूस करते हैं, तो ऑफ कोर्स यहाँ पर हमारा रिपीट भी हो गया। और मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट मुझे पूरे पूरे ना पढ़ने पड़े क्योंकि रिपीटिशन वाला मुझे सही मायने में तो मिल चुका है।
Fights over territory are most often performed by dominant females. अरे वाह, मतलब यहाँ पे डोमिनेटिंग मेल नहीं है, फीमेल है। Within the group which is also known as a troop, इनका ग्रुप जो है उसे ट्रूप बोलते हैं। जैसे इसकी शायद एग्जैक्ट पंजाबी हिंदी पलटन होती है, क्योंकि ये हमारे मिलिट्री के लिए यूज़ होता है। In fact the troop is largely controlled by female, ज़्यादातर फीमेल कंट्रोल करती है। Who take hierarchical precedence when feeding और लीडिंग द ग्रुप। हायरार्किकल मतलब कौन बड़ा कौन छोटा, उस हिसाब से इसकी मिलती है इसको position. The social group generally consist of between 3 और 25 लेमर, एवरेज 17 की रहती है, usually headed by one dominant female. Usually मतलब हमेशा नहीं, अक्सर फीमेल डोमिनेट करती है। However this does not mean the male have no ranking, वही बात हो गई, अब मेल पे आ जाएगा। The male hierarchy relies on age, जितनी बड़ी एज होगी उसके accordingly, whereas female is based on dominating fighting ability, मतलब फीमेल जो है वो फाइटिंग नेचर की होनी चाहिए। क्या ख्याल है, किस किस की नोन कोई ऐसी है जो बहुत फाइट करती है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आप। This means that daughters of the dominant female are not automatically prom-, promoted to a higher position but will have to fight to reach the top. मतलब ये नहीं है कि हमारे कंट्री में जैसे होता है ना, जो पॉलिटिशियन उसका बेटा ऑटोमेटिकली पॉलिटिशियन बन जाता है, तो यहाँ पर उसको फाइट करना पड़ता है उसे डॉटर को, अगर उसे टॉप लेवल पर रीच करना, मतलब फाइटिंग स्किल्स दिखा के। Female tend to stay in the group in which they are born, but males change troop on regular basis, and it is not unusual for male lemur to return to troop they have left. चले भी जाते हैं, वापस भी आ जाते हैं, फीमेल उसी में रहती हैं। तो यहाँ पर अगर हमने ध्यान से पढ़ा हो तो वहाँ पर इनका एक सोशल ग्रुप के ऊपर कुछ हमने पढ़ा था, ये देखते हैं कुछ मिलता है कि नहीं ऐसा। A summary of how the ring-tailed lemur society function exactly, इसी को ई होना चाहिए। और वैसे हमारे तकरीबन सारे हो गए हैं, सिर्फ एक ही बचा है, चेंज इन कंजर्वेशन। आइए देखते हैं वो आगे मिलना चाहिए। Intelligence in primates has long been focus, focus of study रहा है काफ़ी टाइम से, especially their ability to use and create tools. ये टूल्स भी बना लेते हैं। Observations of ring-tailed lemur in the wild have been revealed any have not revealed any evidence of the tools or making tool. लेकिन वाइल्ड में तो अभी तक नहीं ऐसा कोई एविडेंस मिला कि इन्होंने टूल्स बनाए हैं। But studies carried out Mackay City, Madagascar found the lemur were able to some of the tool if they were trained to do so. लेकिन एक स्टडी में उनको जब टूल्स दिए गए तो उन्होंने टूल्स का इस्तेमाल कर लिया। रिसर्च कंटिन्यूज, और मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा मैं पढ़ूँ क्योंकि यहाँ से बिल्कुल क्लियर है कंजर्वेशन की बात यहाँ पे नहीं है और इस एफ पैराग्राफ से कोई स्टेटमेंट नहीं मैच करने वाला। लास्ट पैराग्राफ बिना पढ़े भी लगा सकते हो, लेकिन सेटिस्फेक्शन के लिए एक बार ज़रूर रीड करेंगे।
While the ringtail is surviving well in captivity, captivity नहीं पता है तो याद रखिएगा, पिंजरे में बांध के रखना, जू में रखना, नेचर रिजर्व में रखना, कैप्टिविटी में तो अच्छे फल फूल रहे हैं। Its wild population is suffering. According to research 95% of wild population disappear हो चुकी है। माय गॉड, 2000 में, और in 2017 it was reported there were around only 2000 left in the wild. My goodness. So listed in endangered species, बस इसका रेस्क्यू कर दो। अब जाते जाते पढ़ लूँ मैं फटाफट से। यस, ये मिल गया। It has been estimated 90% of original forests in Madagascar have been lost due to logging, mining and uh, conversion to agricultural land. नहीं, ये कंजर्वेशन नहीं है, कन्वर्जन है, तो लास्ट में आ गया। However, with the increase in popularity of ecotourism, essential knowledge is being provided to the local residents, enabling them to care for this species and other unique animals. So it's about the conservation, a change, uh, मतलब change भी एक classification ही change कर दिया उन्होंने। Conservation ऐसे नहीं कर रहे, वो लोगों को educate करके इन्हें conserve कर रहे हैं। So I would go with G as an answer for this particular question. Now the next question type is no more than two words. दो से ज़्यादा नहीं, एक लिख सकते हैं लेकिन दो से ज़्यादा नहीं। What other animals do ring-tailed lemur look like? अब आपको लगता है कि आंसर ढूंढने की ज़रूरत है कि ऐसा कौन सा एनिमल है जिससे ये रिजेंबल करता है, क्योंकि हमने बड़ी डिटेल में उधर पढ़ा था। उसने कहा था डोमेस्टिक कैट्स। स्पेलिंग देखने के लिए जा सकते हो, वैसे मुझे आते हैं, और कैट्स भी दे सकते हैं मुझे लगता है अपना आंसर, और डोमेस्टिक कैट्स भी, क्योंकि उसने टू वर्ड्स अलाउ किए हैं। और यही होगा। अब आप देखना कितने आंसर्स होंगे, शायद हमें उधर ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। हाँ, सेटिस्फेक्शन के लिए मैंने कहा था, चलते हैं फटाफट से सेटिस्फेक्शन के लिए। ये बड़ा नीचे से पांचवी लाइन छठी, resemblance to the domestic cat in addition to its limbs, legs, arms, limbs बोलते हैं। Where else can dark skin be observed on the lemur? Dark skin हमने याद है पढ़ा था, आंखों के नीचे, नोज के नीचे के आसपास वहां पे देखते हैं। Whereas the exposed skin, which can be easily seen on the feet, hand and face, is dark, almost black in color. तो एक्सपोज स्किन कहाँ कहाँ पे है उसने बताया, और जो फेस है वो तकरीबन क्या है, डार्क है, तो the answer would be face. Where are the lemur preferred forest located in south eastern Madagascar? कि इसके पसंदीदा कहाँ पर हैं? अगर आपको याद हो तो उसी पैराग्राफ के सी पैराग्राफ में लास्ट में हमने कुछ लाइंस में पढ़ा था, कुछ लिखा था, मेरे को दोबारा जाना पड़ेगा, गैलरी फॉरेस्ट वगैरह कुछ करके था। दिस एनिमल स्ट्रांगली प्रेफर, क्योंकि उसने कहा था पसंद क्या करते हैं, gallery forest which are those that form along, जो रिवर बैंक्स के आसपास बनते हैं, but rain forest and tropical forest also provide habitat. But वाला वो भी करते हैं, वो भी करते हैं तो अलग बात होगी। यहाँ पर उसके सबसे ज़्यादा पसंद क्या है, Uh, are located in south eastern Madagascar, और वो कहाँ पर हैं? आई होप कि आप यहाँ पर गैलरी फॉरेस्ट नहीं लिखेंगे, that would not be the correct answer. वो साउथ ईस्ट में कहाँ पर हैं? अलोंग रिवर बैंक्स, तो that would be the correct answer कि वो रिवर बैंक के साथ साथ हैं। What sound do lemur make to make their territory? हमने दो पढ़ी थी, एक बार्किंग और एक हॉलिंग। याद कर लेते हैं टेरिटरी के साथ कौन सी जोड़ी है इसने, पढ़ लेते हैं, sorry. For example, a barking sound alert the group, danger खतरे से बता देता है। A howl which can be heard represent marking of territory, absolutely. तो यहाँ पर हमारा आएगा answer howl. According to the passage, one of the reasons lemurs spray scent. अब वो अपना सेंट क्यों स्प्रे करते हैं आपको याद होगा, हमने पढ़ा था फाइटिंग वगैरह जब कर रहे थे, सेकंड लास्ट फ्यू लाइंस ये रहा। Lemur also communicate through scent marking के साथ भी वो कम्युनिकेट करते हैं। And the ring tail lemur is no different. Scent is sprayed either to show dominance के लिए ओवर अ टेरिटरी, के ये टेरिटरी ये जगह मेरी है तू यहाँ से भाग जा, और in aggression during the fight करते करते। आइए देखते हैं कौन कौन से ऑप्शन एलिमिनेट होंगे। बी फ्रेंडली नहीं, वो तो कह रहा है कि फाइट वैसे ही झगड़ालू है, लड़ते ही रहते हैं। Recognise member of their own family, बिल्कुल भी ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है। Show they are fierce fighter, कि मैं ज़्यादा तगड़ा फाइटर हूँ, उसने कहा है कि फाइटिंग टाइम ये यूज़ करते हैं। Alert the group to danger, ऐसी कोई बात नहीं है डेंजर के, वो तो बार्किंग वाली बात है। So of course C is the correct answer. This is how you should be handling MCQs, क्योंकि अगर आप पहले ऑप्शंस रीड करेंगे एक तो टाइम वेस्ट होगा और माइंड में फिर दो तीन ऑप्शंस आपको कंफ्यूज करना शुरू कर देती हैं। यहाँ पर आप एलिमिनेशन मोड हमेशा प्रेफर करो। The social group known as a troop, एक सोशल ग्रुप है उसे ट्रूप बोलते हैं। इसके बारे में आपको याद है मैंने जब पलटन की बात की थी उसके बारे में क्या, अब कुछ दोबारा से देख लेते हैं। लेकिन हमने प्राइमरली इसमें क्या पढ़ा था कि यहाँ पर जो ट्रूप में कंट्रोल कौन करता है, ज़्यादातर फीमेल करती हैं। इसकी हायरार्की होती है, कौन ऊपर आएगा कौन नीचे जाएगा, उसके बारे में बात की थी। साइज़ ऑफ द ग्रुप की बात की थी और ये भी बताया था कि मेल ही फीमेल ही नहीं मेल भी होते हैं इसमें, एक अच्छी पोजीशन पर मेल भी आ सकता है। और फिर जाते जाते एक डॉटर्स की बात की थी, उनको फाइट करके ऊपर आना पड़ेगा। और एक बात की थी, और एक बात की थी इसने कौन सी की थी, मेल्स के बारे में कि या तो वो अपने ग्रुप में रहते हैं या वो अपना ग्रुप छोड़ के चले जाते हैं या अपने ग्रुप को छोड़ के वापस भी आ जाते हैं। आइए देखते हैं कौन से ऑप्शंस मैच करते हैं।
Is a democracy with many leaders, many leaders की तो उसने बात नहीं की थी। यूजेस डिफरेंट हायरार्किकल सिस्टम, तो हायरार्किकल एक स्ट्रॉन्ग कीवर्ड भी आ गया और क्या भी सकते हैं क्योंकि उसने कहा था यूजुअली मेल या फीमेल की बात की थी, इसको साइड पे रख लेते हैं। Does not need to contain males, does not की उसने बात नहीं की थी, उसने कहा था कि इसमें मेल भी होते हैं फीमेल भी होते हैं, लेकिन पोजीशन जो है लीडर की काफ़ी हद तक फीमेल की होती है और मेल के ऊपर भी उसने काफ़ी कुछ कहा था। हैज़ अ कंसिस्टेंट मेंबरशिप, नहीं बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसके मेल जो मेंबर हैं वो लीव करके चले भी जाते हैं, तो कंसिस्टेंट तो रहते ही नहीं हैं। So the only option that is more appropriate is B. So finally according to the final paragraph, final paragraph में आपको याद होगा हमने पढ़ा था कि पहले तो उसने बताया कि इसकी पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से गिर रही है, और फिर इधर हमने क्या पढ़ा था कि इसके कुछ ये बताए थे लॉगिंग, माइनिंग, ये कुछ रीज़न बताए थे जिसकी वजह से ये डाउनफॉल आ रहा है, और फिर उसने फाइनली कहा था कि कुछ ऐसे काम करके हम इनकी पॉपुलेशन को रिवाइव होने में हेल्प कर सकते हैं। तो यहाँ पर आया wild lemur population are increasing, अरे भाई there are no original forest left, नहीं उसने कहा था 90% तक ख़त्म हो चुके हैं और यहाँ पे कहता है बचे ही नहीं है, गलत। Eco tourism has eradicated the illegal pet trade, अरे अभी तो उन्होंने रिकमेंड करना शुरू किया है, एलिमिनेट भी कहाँ से हो गया, इरेडिकेट कहाँ से हो गया, वो एक रिकमेंडेशन है ताकि हेल्प हो सके। There are several reason for the declining number of lemurs, perfect, क्योंकि logging, mining, conversion to agriculture land, ये सभी डिफरेंट रीजंस ही हैं जिस वजह से ऑप्शन क्या हो गया डी एज एन आंसर। अगर आपको मज़ा आया तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और ये आपको मैं बता दूं, जितना ज़्यादा आप इस तरह से करना सीखेंगे, आपकी मैच्योरिटी टुवर्ड्स रीडिंग, आपकी understanding towards reading and of course accuracy in reading develop होगा। आप बहुत मज़े और इंटरेस्ट के साथ करेंगे और इनिशियली अगर आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा भी लगेगा, लेकिन डे बाय डे आपकी टाइम मैनेजमेंट भी होने लगेगी। Because, uh, देखिए मैं तो आपको साथ में समझा भी रहा हूँ कितना टाइम कंज्यूम कर रहा हूँ, लेकिन मेरे माइंड को तो वो मैसेज बहुत विद इन फ्यू सेकेंड्स आ रहा है। कहने का मतलब यही एक्सरसाइज मैं अकेला बैठ के करूँ या आप जब ये स्किल्स डेवलप कर लें तो हो सकता है 5-7 मिनट में आप पूरा पैसेज कर लें। तो इसी वजह से I would recommend कि right way to handle the reading passage is more important than anything else. Panic मत किया करो, डर के मत किया करो, हौसले के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ, करेज के साथ, इंटरेस्ट के साथ करो।